दोस्तों, दरगाह पर आने वाले लोगों के बहुत सारे सवाल थे। आज मैं वो video लेकर आया हूँ जिसमें सारे आपके सवालों के मैं जवाब देने वाला हूँ। दोस्तों, बहुत सारे comment और कई लोगों ने मुझे पर्सनल में फ़ोन करके भी पूछा है, वो सारे सवाल मैं आज इस video में आपको उनके जवाब दे देता हूँ। दोस्तों, सबसे पहला सवाल है कि दरगाह पर बापू रोज़ रहते हैं या कभी कभार नहीं भी रहते? दोस्तों, हर दिन दरबार वहाँ होता है और हर दिन बापू वहाँ पर रहते ही हैं। कोई दिन ऐसा नहीं होता। हाँ, किसी काम की वजह से उन्हें अगर तकरीर के लिए बाहर जाना पड़ा या किसी और काम से बाहर जाना पड़ा तभी वो बाहर रहते हैं। बाकी हर रोज़ बाबा साहब दरबार पर रहते ही हैं, दरगाह पे रहते हैं। सुबह नौ से ग्यारह बजे तक वो खुद वहाँ रहते हैं। दूसरा सवाल, सैयद जैनुल आबिदीन बाबा साहब जो दरगाह के खादिम हैं उनका नंबर मिल सकता है? तो जी नहीं मिल सकता, क्योंकि उन्होंने भी मना कर रखा है किसी को भी नंबर देने के लिए। मुझसे कोई नंबर न मांगे और मैं किसी को भी नंबर नहीं देता। सवाल नंबर तीन, दरगाह पर इलाज कैसे होता है? दोस्तों, दरगाह पे इलाज जो सारे एक साथ लोग आते हैं, सुबह नौ से ग्यारह बजे वहाँ पे दरबार होता है। सुबह रोज़ नौ से ग्यारह बजे बाबा साहब वहाँ पर रहते हैं, सबको एक साथ इलाज और पानी समझाते हैं। तो दोस्तों, किसी एक आदमी को पर्टिकुलर नहीं देखते बाबा साहब, सबको एक साथ इलाज और पानी देते हैं और सबको इलाज समझाते हैं। अपने अपने फ़ोन में रिकॉर्ड करना होता है, वहाँ पर ठीक से इलाज समझना होता है। हिंदू भाई भी अपना इलाज ठीक से समझ ले और मुस्लिम भाई भी जो भी आते हैं वो अपना इलाज वहाँ पर सही से समझ ले। दरगाह पर कैसे इलाज होता है उसका मैं जवाब दे रहा हूँ कि इलाज इस तरह से होता है कि आपको आना है, पानी और इलाज वहाँ मिलता है वो ले लेना है और बाबा साहब समझाते हैं, वो समझ के फिर निकल जाना होता है। तो ठीक है, किसी एक आदमी को बाबा साहब वहाँ पर देखते नहीं, सबको एक साथ इलाज और पानी समझाते हैं। अलग अलग बीमारी वाले लोग वहाँ आ सकते हैं क्या, ये भी एक सवाल पूछा गया है। तो हाँ, बिल्कुल आ सकते हैं। Cancer के अलावा भी कई लोग ऐसी ऐसी बीमारी लेकर आते हैं और अल्लाह उन्हें भी शिफा दे देता है उस वली के ज़रिए। तो अलग अलग बीमारी वाले लोग भी यहाँ आ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। दरगाह पर रुकने की इंतज़ामात है या नहीं? तो दरगाह पे रुकने का कोई इंतज़ामात नहीं है। पास में mundra सिटी है, आठ किलोमीटर, वहाँ जाकर आपको रुकना होगा अगर आप रुकना चाहें तो। बाकी दरगाह पर आप सुबह आएंगे, आपको इलाज और पानी मिल जाएगा, तो शाम को आप अपने जहाँ से हैं वहाँ निकल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। रुकने के लिए कोई आपको फोर्स नहीं है वहाँ पर। और अगर आप अपने आप से रुकना चाहें तो पास में mundra सिटी है, वहाँ पर आप गेस्ट हाउस होटल में रुक सकते हैं। और किसी के पास इतने पैसे नहीं हैं और उसको दूसरे दिन ट्रेन मिल रही है या दूसरे दिन सवारी मिल रही है, अगर एकदम गरीब आदमी है, उसके पास ज़्यादा टिकट के भी पैसे नहीं है, ऐसी पोजीशन में कोई आ गया है तो वो दरगाह पे एक रात रुक सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है।
पेशेंट को साथ में लाना है या नहीं, ये भी एक सवाल है। तो पेशेंट अगर ऐसी तकलीफ़ में, ऐसी बीमारी उसको है और ऐसी पोजीशन है उस पेशेंट की कि वो आ नहीं सकता, चल फिर नहीं सकता, तो उसे हैरान मत कीजिए, मत लाइए। घर के किसी एक आदमी को या कोई भी एक व्यक्ति घर का आएगा, वो पानी और इलाज ले जाएगा और उसको घर पे जाके दे देगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। पेशेंट को मुश्किल में मत डालिए और उसे तकलीफ हो ऐसा काम मत कीजिए। दरगाह पे आने का टाइम क्या रहता है, तो सुबह आठ से ग्यारह या नौ से ग्यारह बजे बाबा साहब वहाँ पर रहते हैं। तो सुबह आठ से ग्यारह हर रोज़ वहाँ पे दरबार लगता है। इसमें और एक सवाल जोड़ देता हूँ कि अगर आप देर से पहुँचे सुबह, कई लोग देर से पहुँचते हैं, उनकी ट्रेन लेट होती है या कुछ गाड़ी से भी आते हैं जो लेट पहुँचते हैं, तो आप लेट पहुँचेंगे तो भी आपको इलाज और पानी वहाँ मिल जाएगा। अगर आप दोपहर के टाइम पहुँचे एक दो बजे के करीब, अगर कोई नहीं रहता चार बजे तक आपको वेट करना होगा, उसके बाद आपको इलाज और पानी उस दरबार में से मिल जाएगा। सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल कि दरगाह पर कैसे आना है, तो दोस्तों मैं आपको आगे बहुत सारे video में बता चुका हूँ। दो video हैं जो मैंने एड्रेस पर ही बना रखे हैं, फिर भी आज इस video में मैं आपको क्लियर बता दे रहा हूँ। अगर आप भारत में से किसी भी राज्य यानी भारत में से किसी भी state से आप आ रहे हैं, तो जहाँ पर ये दरगाह है उस गांव का नाम है gundala. दोस्तों जहाँ पर ये दरगाह है उस गांव का नाम है gundala. ये Gujarat state में है दरगाह और स्पेशली Kutch ज़िले में, District Kutch है। अगर आप कहीं से भी आना चाहते हैं भारत में से किसी भी राज्य से, अगर आपकी डायरेक्ट ट्रेन है तो bhuj Kutch के लिए आप देख लीजिए कोई डायरेक्ट ट्रेन है। अगर नहीं है तो अहमदाबाद Gujarat तक सारी ट्रेन हर राज्य से आती है, तो आप अहमदाबाद Gujarat के लिए देख लीजिए। वहाँ से फिर आप गांधीधाम के लिए bhuj Kutch की ट्रेन देख लीजिए अहमदाबाद से, और आप गांधीधाम जंक्शन पर भी उतर सकते हैं। वहाँ पर भी सवारी चलती है दरगाह के लिए, जो आपको गांधीधाम से gundala दरगाह पर पहुँचा देंगे। अगर सुबह के टाइम आप उतरेंगे गांधीधाम जंक्शन तो वहाँ पर आपको सवारी भी मिल जाएगी। अगर नहीं दोपहर में उतरे या शाम में तो फिर आप बस डिपो चले जाइए, वहाँ से mundra या मांडवी रूट की बस में आप gundala गांव आ सकते हैं। बस डिपो में जाकर कहिएगा कि हमें mundra रूट की जो बस जाती है वहाँ पर जाना है, तो आपको gundala गांव उतार दिया जाएगा। ठीक है, तो ये एक दरगाह का परफेक्ट एड्रेस मैंने हर video में बता रखा है और इस video में भी दे रहा हूँ। और इसके बाद पूछे जाने वाला सवाल कि दरगाह पर कितने दिन रुकना होता है, तो दरगाह पे एक भी दिन रुकना नहीं होता है। जिस दिन आप आए उस दिन ही आपको इलाज और पानी मिल गया, आप निकल सकते हैं वापस। इसके बाद एक सवाल और, दरगाह पर बापू कैसे देखते हैं?
तो दरगाह पे मैंने आगे वीडियो में बताया कि दरगाह पर बापू किसी एक आदमी को नहीं देखते, सबको एक साथ इलाज और पानी देते हैं, जो आपको समझ लेना होता है और घर जाकर ये इलाज और पानी करना होता है, ठीक है। और एक इसमें भी सवाल जोड़ देता हूँ, कोई आदमी ऐसे भी पूछते हैं मुझे फ़ोन करके कि बोलते हैं कि मेरी अर्जी लगवा दीजिए, तो ये अर्जी मैं आज तक नहीं समझा हूँ और यहाँ पे कोई अर्जी नहीं लगती है। दोस्तों अगर आपको मिन्नत मांगनी है तो आप घर बैठे मांग सकते हैं, gaiban shah पीर को दिल में याद कर सकते हैं कि अल्लाह मुझे शिफा दे दे तो मैं gaiban shah पीर आपके दरबार में आऊँगा या आऊँगी और अपनी मिन्नत पूरी कर जाऊंगी। यही होता है, बाकी यहाँ पे कोई अर्जी बर्जी नहीं होती। और मैं तो एक video बनाता हूँ, मेरा ये काम भी नहीं है अर्जी लगवाना या किसी को ऐसे बोलना, मैं सिर्फ लोगों को गाइड करता हूँ, इसलिए ये सवालों के पूरे video बना रहा हूँ, देख लीजिए। कुछ लोग मुझे फ़ोन करके बोलते हैं और मैसेज भी करते हैं कि आप इलाज और पानी हमें कुरियर से भेज दीजिए। तो दोस्तों मैं आपको क्लियरली मना बोल रहा हूँ, जो भी आदमी मुझे बोलेगा कि कुरियर से पानी भेजना है या मुझे भेज दीजिए तो मैं उसके नंबर ब्लॉक कर दूंगा, उसे आंसर रिप्लाई नहीं करूंगा। दोस्तों बाबा साहब ने भी मना कर रखा है कि किसी को भी इलाज और पानी कुरियर से नहीं भेजना है, तो कोई भी ऐसा सवाल न करे। कोई और प्रॉब्लम हो तो मुझे फ़ोन करके पूछ सकते हैं या मैसेज कर सकते हो। और दोस्तों मैं सबको video के ज़रिए लोगों को समझाने की कोशिश करता हूँ, जो लोग बीमार हैं, ऐसी बीमारी में मुब्तला हैं, वो इस दरगाह पे आ जाएं, उसको कोई रास्ते में परेशानी ना हो, उनके सारे सवालों के जवाब के video मैं बनाता हूँ, इसलिए कि आपको आसानी हो। तो दोस्तों मेरा काम सिर्फ यही है, लोगों को हेल्प करना, लोगों को रास्ता दिखाना, उनको अगर आने जाने में कोई दिक्कत हो रही है, समझ नहीं आ रहा है कहाँ पर ये दरगाह है, तो इसलिए मैं ये सब video बनाता हूँ। मेरा काम सिर्फ video बनाना है ना मैं दरगाह के पास में रहता हूँ, मैं भी दरगाह से 30-40 किलोमीटर दूर रहता हूँ। और मुझे कोई इस तरह का ऐसा सवाल न करे कि पानी और इलाज भिजवा दे, जो भी पैसे में आपको हम दे देंगे, ऐसा मैं काम नहीं करता। और एक बात कि मेरे मोबाइल नंबर आगे video में मैंने दे रखे हैं, तो वो लोग ही मैसेज करें जिनको बिल्कुल ही समझ नहीं आ रहा हो। फिर भी मैं ये हिंदी में पूरा video बना रहा हूँ, आपको पूरा एड्रेस है वो मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, पिन comment में भी दे दूंगा, दरगाह का एड्रेस लोकेशन सब video में दे दूंगा इसमें। फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है, मैं बोल के भी बता चुका हूँ, लिख के भी दे दूंगा इस video में, फिर भी आपको समझ नहीं आ रहा है तो मुझे कॉल कीजिएगा, मैसेज कीजिएगा। और इसके अलावा जो मैंने सवाल इसमें आपको जो जवाब दिए, इस सवालों के जवाब मैंने जो इस video में दिए, इसमें से अगर कोई और सवाल है आपका तो मुझे आप कॉल और मैसेज के ज़रिए पूछ सकते हैं। अब मुझे व्हाट्सएप पे ऑडियो मैसेज डाल के पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूंगा ज़रूर से। और दोस्तों जो भी इस दरबार में आता है सुबह 9 से 11 या 8 से 11 के बीच, जो हिंदू भाई हैं उनको भी अपना इलाज समझ लेना होता है, जो मुस्लिम भाई हैं उनको भी अपना इलाज समझ लेना होता है। तो अपने अपने मोबाइल में वहाँ पर जो बाबा साहब बताते हैं उसको आप रिकॉर्ड कर लीजिएगा, फिर घर जाकर जो इलाज करना होता है तो आप कर लीजिएगा। ये बेस्ट तरीका है वहाँ पर जाकर आपको समझने का, क्योंकि जब तक हम सामने होते हैं सब समझ लेते हैं, बाद में हम लोग भूल भी जाते हैं। तो मोबाइल से आप रिकॉर्ड कर लीजिएगा।
हिंदू भाई का अलग इलाज बताते हैं, मुस्लिम भाई का अलग बताते हैं, cancer ka ilaj जो है उसका भी अलग वजीफ़ा बताते हैं और बीमारियों के भी अलग अलग वो बाबा साहब सब बताते हैं। तो आप वहाँ पर जाएँ तो अपने हिसाब से आप मोबाइल में रिकॉर्ड कर लीजिएगा, बाद में आप देख सकते हैं किस तरह से वो इलाज करना होता है। तो दोस्तों ये थे बहुत सारे कुछ सवाल जो मैंने आपको इस video में जवाब देने की कोशिश की है। अगर इसमें से कोई सवाल रह भी गया हो तो मुझे आप मैसेज या comment करके पूछ सकते हैं। इस video के नीचे comment कर दीजिएगा कि ये सवाल रह गया, तो उस सवाल का भी मैं आगे video में जवाब देने की कोशिश करूंगा। फिर मिलेंगे किसी नए video के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। अस्सलाम वालेकुम।